प्लेशन 5 के रिलीज देट और प्राइस के बारे में तो पहले अगर आपने मेरे चान को सब्सक्राइब ने किया है जो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को जरू प्रेस कर देना क्योंकि यहां पर मैं गेमिंग से जोड़ी बहुत सारी इंफर्मेशन और अपडेट देता रहता हूँ तो बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आपको आने वाली सारी वीडियो की निटिफिक्रिशन सबसे पहले मिले तो बात करते हैं प्लेशन फाइब के रिलीजिंग डेट के बारे में क्योंकि यह जो कंफर्मिशन आई है यह सीधा सोनी की तरफ से निकल के आई है और सो सब्सक्रिम्इर प्लेशन 4-5 इसारी डिटेलोंने उन시면 हो जाएंगी और 29 ओने में ृवीयल हो जाएगा तो अब बात कFlow Canada plus यहां पे Sony काफी struggle कर रहा है PlayStation 5 के price को low रखने में और affordable रखने में क्योंकि यहां पे इसके जो parts हैं उनके price जो है काफी expensive पढ़ने है Sony को SSD जो बहुत expensive पढ़ने है और इनका जो Zen Navi 2 CPU है वो काफी expensive है तो parts जो Sony में लगाए गए है PlayStation 5 में जो parts लगाए गए है वो काफी expensive parts लगाए गए है तो इसलिए Sony काफी struggle कर रहा है इसके price point को affordable रखने में तो यहां पे manufacture जो price पढ़ रहा है Sony का वो $450 पढ़ रहा है तो अब देखते हैं कि क्या Sony कितना affordable बना सकता है PlayStation 5 को कितने हद तक price को low रख सकता है Sony तो देखते हैं अब फ़ैवरिक event में शायद आपको कुछ देखने को मिल जाए क्योंकि यहां पे बताया तो यही गया है कि same timeline जो है PlayStation 5 pattern जो है same pattern जो है follow करेगा तो अब देखते हैं कि PlayStation 5 जो है February रिवील होता है यह नहीं तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो अच्छा लगा तो like कर देना चैनल को subscribe जरूर कर देना और bell icon को press कर देना क्योंकि यहां पे मैंने आपको बताया मैं gaming से जूली बहुत सारी update और information आपको देता हूँ और आपको कोई सवाल हो तो comment section पे जरूर पूछ सकते हो तो मिलते है अपने next studio में till then take care